केंद्र सरकार के 9 साल क्या पूरे हुए, पक्ष और विपक्ष दोनों के नेताओं ने इसे राजनीतिक गलियारों का एक बड़ा मुद्दा बना लिया है। ऐसे में केंद्र सरकार के 9 साल की उपलब्धियों को गिनाने पर कांग्रेस नेता प्रमोद तिवारी ने सरकार से 9 सवाल पूछे। वाराणसी के मैदागिन स्थित पराड़कर स्मृति भवन में कांग्रेस नेता प्रमोद तिवारी का प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित किया गया, जिसमें उन्होंने सरकार के 9 साल पूरा होने पर उनसे 9 सवाल के जरिए उन पर तीखा वार किया। पत्रकार वार्ता में बूथ स्तर की मजबूती पर कांग्रेस नेता प्रमोद तिवारी ने कहा कि हमारे यहाँ निरंतर प्रक्रिया चल रही है, हमारे पर्यवेक्षक जा रहे हैं, पदाधिकारियों की सूची जल्द ही आपके समक्ष पेश की जाएगी। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि हमारा यह प्रयास रहेगा कि बूथ स्तर पर हम एक सशक्त कांग्रेस सभी के समक्ष उपस्थित कर सके।
हमारे यहाँ निरंतर प्रक्रिया चल रही है, हमारे पर्यवेक्षक जा रहे हैं, हमारे प्रांतीय अध्यक्ष बने हैं, पदाधिकारियों की सूची भी बहुत जल्द आपके बीच में होगी और हमारा प्रयास होगा कि बूथ स्तर पर हम एक सशक्त कांग्रेस उपस्थित कर सके, इसके लिए हमारा प्रयास जारी।
प्रियंका गांधी के दौरे पर उन्होंने कहा कि हिमाचल व कर्नाटक के चुनाव ने सब कुछ साफ कर दिया है और राष्ट्रीय स्तर पर कांग्रेस की जहां भी जरूरत होती है वह वहां पर है और जहां जहां जरूरत होती है प्रियंका गांधी वहां पर जाती हैं और लोग उनमें इंदिरा गांधी की झलक देखते हैं।
इस समय हिमाचल में चुनाव था, वो गई, कर्नाटक में चुनाव था, वो गई, अभी मध्य प्रदेश में गई, जबलपुर में। और जहां जरूरत होगी वो राष्ट्रीय नेता हैं, गांधी परिवार के सदस्य हैं, उनमें लोग इंदिरा जी की तस्वीर देखते हैं, लोग बुलाते हैं, जहां कांग्रेस को जरूरत पड़ेगी वो जाएगी।
चुनाव हारने के बाद जिस प्रकार से ईवीएम का मुद्दा अन्य पार्टियों द्वारा उठाया जाता है, इस बार भी क्या ऐसा होगा? इस सवाल के जवाब में कांग्रेस नेता प्रमोद तिवारी ने भाजपा को आड़े हाथ लेते हुए कहा कि आपने गलत व्यक्ति से गलत सवाल किया है। ये सवाल आपको जाकर भाजपा वालों से करना चाहिए कि जब वह 2024 में चुनाव हारेंगे तो यह मुद्दा उठाएंगे।
गलत आदमी से गलत सवाल पूछ रहे हैं, ये किसी भाजपा वाले से पूछे कि जब 24 में हारेगा तो क्या जवाब।
वहीं तमिलनाडु चुनाव में हुए संघ के विरोध की बात को उन्होंने इनकार कर दिया और कहा कि मेरी जानकारी में ऐसा कोई विरोध नहीं हुआ। इसके साथ ही आदि पुरुष फिल्म पर चल रहे विरोध पर उन्होंने कहा कि हालांकि मैंने यह फिल्म नहीं देखी है, लेकिन किसी की भी भावना से खेलना बेहद निंदनीय बात है।
जानकारी में ऐसा नहीं है और आपको जानकारी तो आप जाने, मेरी जानकारी में ये नहीं है। ये ज़रूर है कि जब एक सरकार जाती है दूसरी सरकार आती है तो लोग अपने आस्था, अपने विश्वास के अनुसार वहाँ पर पूजा पाठ, इबादत करते हैं। वो।